Hello friend, welcome to my channel Mastaan auto tech. दोस्तों, ये गाड़ी है hyundai i10 grand और इसमें प्रॉब्लम है कि इसका पावर स्टीयरिंग काम नहीं कर रहा है। स्टीयरिंग बहुत टाइट है। तो देख लेते हैं इसमें क्या काम है। सबसे पहले चेक कर लेते हैं इसके eps module को। ज़्यादातर hyundai की गाड़ियों में eps module ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से पावर स्टीयरिंग काम नहीं करता। सबसे पहले हमें उसकी वायरिंग को चेक कर लेना चाहिए, उसके बाद मोटर को चेक करते हैं और फिर देखते हैं इसके eps module में प्रॉब्लम है या गाड़ी में कोई और प्रॉब्लम है। ये है इसका eps module. देख लेते हैं, इसकी वायरिंग हम चेक कर चुके हैं। वायरिंग में सभी सप्लाई बराबर आ रही है। मोटर को हमने डायरेक्ट घुमाकर चेक कर लिया है, मोटर भी घूम रही है। स्टीयरिंग काम नहीं करता। गाड़ी को कर लिया है हमने स्टार्ट। इसका स्टीयरिंग बहुत ज़्यादा टाइट है, बहुत ज़ोर लगाकर ये घूम रहा है, ये बिल्कुल वर्क नहीं कर रहा। वायरिंग और मोटर इसकी बिल्कुल ओके थी, तो हमने खोल लिया है इसका eps module जिसमें कि प्रॉब्लम है, और हम इसको देखते हैं रिपेयर करके और देख लेते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो इसको हमने खोल लिया है और ये कुछ इस तरह का होता है। ये छः लॉक होते हैं इसमें, जिसको हम स्क्रू ड्राइवर से सीधा करके इसके कवर को आसानी से हटा सकते हैं। और ये कुछ इस तरह से होता है। इसमें ये कंपोनेंट लगे हुए होते हैं इलेक्ट्रॉनिक, जो कि मॉइस्चर से ख़राब हो जाते हैं। ये छः स्क्रू से कसा हुआ होता है, स्टार स्क्रू होते हैं इसमें, ये छोटे इस तरह से छः स्क्रू। ये स्क्रू हमने खोल लिए हैं अपने स्टार स्क्रू ड्राइवर से। और अब देखते हैं हम इसमें चेक करके कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसमें आईसी लगी हुई हैं, रेजिस्टेंस लगे हुए हैं, पीएफ लगे हुए हैं, आउटपुट मॉसफेट लगे हुए हैं, आईसी लगी हुई हैं। तो हम इसको मल्टीमीटर से चेक करते हैं कि इसके किस कंपोनेंट में प्रॉब्लम हो गई है और ये रिपेयर होने लायक है या नहीं।
मल्टीमीटर से हम इसको पूरी तरह चेक कर सकते हैं। इसके हर कंपोनेंट को हम मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं। कुछ इसमें फ्यूज़ होते हैं, कुछ आईसी होती हैं, कुछ रेजिस्टेंस होते हैं, आउटपुट मॉसफेट होते हैं, पीएफ होते हैं और ज़्यादातर एसएमडी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट इसमें यूज़ किए जाते हैं। इसको पूरी तरीके से चेक करना होता है बहुत ही ध्यान से। अगर हम आधे अधूरे तरीके से इसको चेक करेंगे तो हमारी, हमने इसमें जो भी वक्त लगाया है वो हमारा ख़राब हो सकता है और ये गाड़ी में लगकर काम नहीं करेगा। इसलिए एक बार में इसको अच्छी तरीके से चेक करना चाहिए पूरा और फिर इसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। कभी-कभी ये रिपेयर होने वाली कंडीशन में भी नहीं होता, फिर ये दूसरा नया चेंज करना पड़ता है। ज़्यादातर गाड़ियों में hyundai की ख़ास तौर पर इलेक्ट्रॉनिक स्टीयरिंग अगर काम नहीं करता है तो 90% प्रॉब्लम eps module में होती है। बहुत कम गाड़ियों में मोटर और वायरिंग की प्रॉब्लम आती है। तो प्रॉब्लम हमें इसकी मिल चुकी है दोस्तों, और अब हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और फिर गाड़ी में लगाकर चेक करेंगे कि ये eps module प्रॉपर तरीके से रिपेयर हुआ है या नहीं। इसको रिपेयरिंग के लिए ये हॉट गन का इस्तेमाल किया जाता है। इसकी छोटी-छोटी आईसी और छोटे-छोटे कंपोनेंट को रिमूव और रीसोल्ड करने के लिए हॉट गन की मदद से ही इसका काम किया जाता है। सोल्डर इसमें बहुत कम यूज़ होता है। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम है ये छोटी सी आईसी जो कि हमने निकाल ली है। ये आईसी होती है इसकी, ये बस्ट हो गई है, इसलिए ये eps module वर्क नहीं कर रहा है। तो इसको कर लिया है हमने आईसी को चेंज और रीसोल्ड करते हैं हम इसको अपनी हॉट गन से।
इसमें बहुत बारीक बारीक टांगे होती हैं और शोल्डर से ज़्यादातर टच होने का ख़तरा होता है, इसलिए हॉट गन का ही इस्तेमाल किया जाता है इसको लगाते टाइम। अब हमने इसको फिट कर लिया है और अब हम इसको क्लीन करेंगे मॉइस्चर को रिमूव करने वाले किसी भी सॉल्वेंट से। ये सॉल्यूशन आप इसमें पेट्रोल का भी यूज़ कर सकते हैं, थिनर का भी यूज़ कर सकते हैं, जो जल्दी से उड़ जाए उसका यूज़ कर सकते हैं आप इसकी सफाई के लिए। इसको अच्छी तरीके से सफाई कीजिए। इसमें जहाँ कहीं भी मॉइस्चर होगा वो इसको नुकसान पहुंचाएगा, इसलिए हमें इसका मॉइस्चर पूरी तरीके से साफ़ कर लेना है। मैं इसमें थिनर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर आपके पास थिनर अवेलेबल नहीं है तो आप पेट्रोल का भी यूज़ कर सकते हैं। इसको आगे पीछे अच्छी तरीके से आप इसको क्लीन कर लीजिए। ये टूथब्रश का इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं, सॉफ्ट ब्रश वाला। ब्रश हार्ड नहीं होना चाहिए, नहीं तो छोटे-छोटे कंपोनेंट को नुकसान पहुँचा सकता है। बिल्कुल सॉफ्ट ब्रश होने चाहिए उसके, और अच्छी तरीके से इसको क्लीन कर लीजिए। कहीं भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। ये ज़्यादातर हवा में जो नमी होती है ये ज़्यादातर उससे ख़राब होते हैं। हमने इसको अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया है। अब हम हॉट गन की मदद से इसको हीट करेंगे ताकि जो भी इसमें मॉइस्चर हो थोड़ा बहुत वो भी अच्छी तरीके से सूख जाए। हॉट गन का इस्तेमाल करते टाइम हमें इस बात का ध्यान रखना होता है कि हमें इसको एक जगह रोक कर नहीं रखना होता। इसको हॉट गन को हमें चलाते रहना चाहिए। अगर हम इसको एक जगह रोक कर हीट करेंगे तो ये कंपोनेंट को नुकसान पहुंचाएगी और वो अपनी जगह से छूट सकते हैं। हमें इसको चलाते रहना होता है, एक जगह रोक कर हमें इसको हीट नहीं करना। आगे पीछे से हम इसको अच्छी तरीके से हीट करेंगे और इसका मॉइस्चर पूरी तरीके से ख़त्म करेंगे ताकि इसमें जल्दी से दोबारा ये प्रॉब्लम ना आए। तो ये हमारा बोर्ड गर्म हो चुका है, आगे से भी पीछे से भी, और इसका मॉइस्चर भी पूरी तरह सूख चुका है। तो अब कर लेते हैं हम इसको फिट। ये इसके स्क्रू हैं, इसके स्क्रू हम लगा लेते हैं। स्टार स्क्रू ड्राइवर से हम इसके स्क्रू को फिट कर लेते हैं अच्छी तरीके से। फिट करते टाइम भी हम इस चीज़ का ध्यान रखें कि कोई स्क्रू ढीला ना रहे। अगर ढीला रहेगा तो वो खुलकर अंदर गिर सकता है और किसी कंपोनेंट पर टच होकर उसको शॉर्ट कर सकता है। इसलिए ध्यान से हमें सभी को टाइट कर लेना है। इसके कवर को साफ़ कर लेते हैं ताकि कहीं इसमें मॉइस्चर हो या कहीं डस्ट वगैरह हो तो वो साफ़ हो जाए। ये अच्छी तरीके से हमने इसको साफ़ कर लिया है और अब हम इसको लगा लेते हैं। इसके क्लिप्स को हम लगा लेंगे और इसको हम गाड़ी में फिट करके देखेंगे कि हमारा eps module सही तरीके से रिपेयर हुआ है या नहीं। थोड़ी सी बात कर लेते हैं इसकी वायरिंग को लिए। इसमें जो ये दो बड़े कपलर नज़र आ रहे हैं, एक कपलर में बाहर वाले फ्यूज़ बॉक्स से 12 वोल्ट डायरेक्ट बैटरी का करंट, एक वायर में चेचिस ग्राउंड, और जो बराबर में दूसरा बड़ा कपलर है ये जाता है eps मोटर को। ये वाला कपलर जाता है eps मोटर को। इसमें एक वायर में 12 वोल्ट पॉजिटिव और एक वायर में ग्राउंड eps मोटर को जाती है। और ये जो छोटा कपलर है ये आता है स्टीयरिंग के टॉर्क सेंसर से। पावर स्टीयरिंग के टॉर्क सेंसर में से सीधा कपलर इसमें आ जाता है। और एक कपलर ये है, इसमें थ्री वायर आती हैं। एक वायर में चाबी स्विच का करंट आता है 12 वोल्ट, एक वायर होती है कैन लो, उसमें आते हैं डेढ़ वोल्ट से ढाई वोल्ट, और एक वायर होती है कैन हाई, जिसमें आते हैं ढाई वोल्ट से साढ़े तीन वोल्ट। अगर कैन लो और कैन हाई में भी वोल्ट में प्रॉब्लम होगी तो भी हमारा पावर स्टीयरिंग काम नहीं करेगा। और ये कपलर आता है सीधा टॉर्क सेंसर से। तो ये थी इसकी वायरिंग। तो चलते हैं गाड़ी पर और कर लेते हैं इसको गाड़ी में लगाकर चेक। तो ये इसका क्लैंप है जिसकी मदद से ये गाड़ी के स्टीयरिंग में फिट होगा। तो इसके क्लैंप को हम फिट कर लेते हैं।
ये गाड़ी करते हैं स्टार्ट। गाड़ी हो चुकी है हमारी स्टार्ट
अपनी लाइफ का बहुत बड़ा पार्ट, जी हाँ, बहुत बड़ा पार्ट समाज सेवा में दिया और एज अ सो
और स्टीयरिंग हो चुका है हमारा ओके। अब बहुत ही आसानी से हमारा steering फ्री घूम रहा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।
किया, जहाँ पर कोई सोच भी नहीं सकता है कि उस जगह का स्वरूप बदला भी जा सकता है।
जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.
जी हाँ।